Hello students, very very good morning to all of you. स्वागत है सभी का सफलता क्लासेस में। फटाफट से सेशन को ज्वाइन करते चलो, ओके, क्योंकि भाई सेशन होने वाला है मोस्ट इंपॉर्टेंट और कैसे क्या रहने वाली चीज़ें हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। पर पहले अगर आपने सफलता क्लासेस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब करते हुए चलना है। सफलता ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो आपको भी भाई डाउनलोड करते हुए चलना है फटाफट से। और जितनों को भी जानते हो सबको भाई सेशन शेयर करते चलो। और आज का मॉर्निंग मोटिवेशन हमारा है never give up, the beginning is always the hardest. भाई जिन्होंने भी अभी शुरुआत की है, आप किसी भी चीज़ की शुरुआत करो, नई नई शुरुआत होती है तो थोड़ा सा और थोड़ा सा लगता है कि हाँ चीज़ें बहुत हार्ड हैं, हमसे नहीं होगा, गिव अप करने लगते हैं, ठीक है, गिव अप करने की टेंडेंसी भाई बढ़ जाती है। पर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। शुरू में हर चीज़ हार्डेस्ट लगती है, शुरू में हर चीज़ हार्ड लगती है, पर बाद में जैसे जैसे आप उस चीज़ के लिए अपने आप को प्रिपेयर करते हो, जैसे जैसे आप उस चीज़ में एफिशिएंट होते जाते हो, जिस जैसे जैसे चीज़ों में आप वर्क करने लगते हो, तेज़ हो जाते हो, वैसे वैसे वो आपके लिए आसान ऑटोमेटिक होती जाती है। तो ये सोच सोच कर गिव अप नहीं करना है कि चीज़ बहुत हार्ड है, क्योंकि शुरू में वो हार्ड लगती है, पर बाद में आते आते आपकी जैसे जैसे एफिशिएंसी उस चीज़ में बढ़ती जाती है, वैसे वैसे आपको वो इनफैक्ट ईजी और अच्छी लगने लगती है, राइट। तो इसी के साथ भाई I hope so सभी को ये आ, समझ आएगा। और इसी के साथ जो है आ, शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की। और सबसे पहले तो भाई गुड मॉर्निंग, ठीक है, Abhimanyu, okay, Prerna, Naseem, Yogendra, Shubham, Mahak, Satya, Nikita, Yogendra, very very good morning to all of you. भाई महादेव का नाम लेते हैं और सेशन का करते हैं शुभारंभ। आज है तारीख आपकी 4 फरवरी। कैसे चलने वाला है सेशन, जो जानते हो बहुत अच्छी बात है, जो नहीं जानते हो भाई सुन लो। हमारे जो है सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस सेशन में जो भी हम लोग ने पढ़ा था उसकी हेडलाइन से, जिससे कि आपके दिमाग में एक फ्लैश है कि हाँ भाई ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। फिर उसके बाद अगर बात की जाए तो current affairs आज के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे। फिर उसके बाद यदि इससे कोई स्टैटिक जी के रिलीज रिलेट कर सकती है तो हम वो स्टैटिक जी के पर भी ध्यान देंगे, जिससे आपका स्टैटिक और करंट साथ साथ में चले। और एमसीक्यूज ये आपके नए प्लस रिवीजन एमसीक्यूज होते हैं, यानी कि कुछ नए क्वेश्चन होते हैं, कुछ नए या फिर रिवीजन क्वेश्चन होते हैं, उनका मिक्सचर होता है और न्यूज़ के बीच में आपको ये एमसीक्यू देखने को मिलते हैं जिनका आप जवाब देते हैं। ओके, तो फटाफट से देखते हैं current affairs के डेली तड़का को स्टार्ट करते हैं। फोर्थ ऑफ फरवरी है, 4 तारीख है आज, और देखते हैं पिछले सेशन में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, फिर आगे बढ़ते हैं। भाई जय हिंद, Satya, Anamika, good morning. Session को भाई फटाफट से शेयर कर दो फटाफट से, और जल्दी भाई ज्वाइन करते चलो। और पहला न्यूज़ ये थी कि wetland day, world wetland day पे भारत ने दो नई रामसार साइट्स को ऐड ऑन किया, ठीक है, कितने? दो नई रामसार साइट्स। अब रामसार साइट्स टोटल भारत की तरफ से कितनी थी भाई? पहले ये 47 हुआ करती थी, ठीक है, 46 थी, फिर हैदरपुर ऐड हुआ, फिर उसके बाद दो और ऐड हुई, ठीक है, और दो और ऐड होने के बाद ये 49 हो गई। अब कौन सी दो हैं ये हम आगे क्वेश्चन लाए हैं आपके लिए, ठीक है, उसमें डिस्कस करेंगे। और ये आपका हो जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे के अवसर पर ये काम हुआ। अब ये वर्ल्ड विश्व आर्द्र भूमि दिवस भी मनाया गया। अब ये इसलिए अलग से बताया था क्योंकि इसमें आपकी थीम भी थी और क्यों मनाया गया उस बारे में डिटेल्ड नॉलेज आपको बताई थी कि सेकेंड फरवरी को दिन मनाया गया।
ये वही दिन था जब रामसार वेटलैंड पर जो है कन्वेंशन साइन हुआ था, संधि साइन हुई थी, ट्रीटी साइन हुई थी रामसार की, और रामसार एक सिटी है जो ईरान में, ये सारी बातें हमने देखी थी। फिर उसके बाद यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी कि यूएई के दुबई में दुनिया की पहली हाइड्रोजन पावर्ड फ्लाइंग बोट जो है, फ्लाइंग बोट चलने वाली है, और ये कब आएगी? कॉप 28 के टाइम में इसकी फ्लाइट टेस्टिंग होगी जो यूएई में ही होगा। ठीक है, क्लियर। आगे बात की जाए तो पंजाब इलेक्शंस हो रहे हैं, कितने राज्यों में हो रहे हैं ये सब हमने कल डिस्कस किया था। और इसी के साथ साथ इलेक्शंस की वजह से शेरा नाम का एक शुभांकर का जो है अनावरण किया गया है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वोट देने जाए, इसके लिए एनकरेज करने के लिए ये लाया है। और Akram very good morning, Vicky very good morning सभी को भाई। उसके बाद बात की जाए होयसाला टेम्पल्स, अभी ये एडेड नहीं है लेकिन हो सकता है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में इनको ऐड ऑन कर दिया जाए। आपको ये जुलाई अगस्त के आसपास इनका फाइनल रिप्लाई आएगा जब पता चलेगा कि कैसे क्या होना है। अब ये होयसाला टेम्पल्स के अंतर्गत मैंने बताया था तीन मंदिर होते हैं और ये कर्नाटक में लोकेटेड है। फिर दिल्ली ने बैंगलोर को रिप्लेस किया क्योंकि अब दिल्ली आपकी हो गई है स्टार्टअप कैपिटल। क्यों? क्योंकि दिल्ली ने 2019 से 2021 के बीच में 5000 स्टार्टअप एड ऑन किए थे, ये मैंने बताया था। फिर उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल जी ए वी रेड्डी, ये आपके डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के अब नए आ, कह सकते हैं अध्यक्ष हो गए। और साथ ही साथ हमने ये भी बताया था कि इसके पहले अध्यक्ष कौन थे, कब ये एजेंसी फॉर्म हुई, ये सब भी डिस्कस किया था। और भारत का पहला हाइड्रोजन ब्लेंडेड गैस यानी कि नेचुरल गैस और हाइड्रोजन को मिला के मिक्स करके यहाँ पर लाया जाएगा, ये एमपी मध्य प्रदेश के इंदौर में ऐसा किया जा रहा है। तो भाई ये था आपके लिए पूरा प्रीवियस सेशन का रिवीजन। I hope so सभी को क्लियर होगा। भाई गुड मॉर्निंग, ज्वाइन करते जाओ, महादेव का नाम लेते हैं और शुरुआत करते हैं सेशन की। कहा जा रहा है कि यूनियन बजट का एक और अनाउंसमेंट आ गया है। क्या अनाउंसमेंट था? ये था कि अंतर्राष्ट्रीय आर्बिट्रेशन सेंटर इसको सेटअप किया जाएगा, गिफ्ट सिटी में इसको सेटअप किया जाएगा। अब यहाँ पर गिफ्ट सिटी गांधीनगर में इसको सेटअप करने की बात की जा रही है और ये कहा है निर्मला सीतारमन मैडम ने। कौन है? आपकी वित्त मंत्री है, राज्यसभा सांसद है कर्नाटक से। अब ये मध्यस्थता होती क्या है, आर्बिट्रेशन होती क्या है? तो भाई जैसे कोर्ट ऑफ लॉ होते हैं, जैसे कि कोर्ट वगैरह होते हैं, ऐसे ही आर्बिट्रेशन होता है। जब आप इसके बारे में पढ़ोगे तो ये होता है alto alternative dispute redressal system. Alternative dispute redressal system यानी कि कोर्ट में जैसे होता है ना कि जजेस होते हैं, लॉयर्स होते हैं, वैसे ही यहाँ पर आर्बिट्रेटर्स होते हैं। अब यहाँ पर होता क्या है कि जैसे जो भी दिक्कतें हुई, आप कहोगे कि जब कोर्ट ऑफ लॉ है तो इन आर्बिट्रेशन की जरूरत क्या आती है, क्योंकि भाई कोर्ट में कभी-कभी बहुत टाइम लगता है, तो ये कहा जाता है कि लोग आर्बिट्रेटर अपॉइंट करते हैं और इस तरीके को अपनाते हैं जिससे कि भाई जल्दी से जल्दी से स्पीड में, कहा जाए ना फास्टर, जल्दी से कोई भी डिस्प्यूट हो उसकी जो है वो आ, कह सकते हैं वो आ, पूरा डिस्प्यूट खत्म किया जा सके, उस डिस्प्यूट पे जो है रिड्रेस करा जा सके, इसके लिए इसको लाया जाता है। तो इसी में कहा जा रहा है कि भाई अंतरराष्ट्रीय आर्बिट्रेशन सेंटर होगा जो आपका गिफ्ट सिटी में लाया जाएगा। ये निर्मला सीतारमन जी ने बजट में अनाउंस किया। मैंने आपको बताया था क्यों होता है, क्योंकि डिस्प्यूट डिस्प्यूट जो भी दिक्कतें होती हैं उनको सॉल्व करने के लिए, जो भी डिस्प्यूट्स होते हैं उनको जल्दी फास्टर, जल्दी पेस में सॉल्व करने के लिए ये किया जाता है, सबसे पहली बात। और बात किया जाए कि भाई ये कहाँ आएगा, गिफ्ट सिटी गुजरात में ये लाया जाएगा। कहाँ पे? इसको गुजरात में लाया जाएगा। और भाई ये सेंटर इस्टेब्लिश किया जाएगा। पॉइंट है ये भैया, ये कहाँ से इसके यहाँ पर एस्टैब्लिशमेंट आइडिया कहाँ से लाया गया है, ये आपका लंदन और सिंगापुर से लाया गया है। क्योंकि भाई जैसे क्या होता है, जो भी लंदन और सिंगापुर में अगर ऐसी कोई दिक्कतें होती हैं तो वो उनका अपना लोकल आर्बिट्रेशन सेंटर्स है। तो वैसे ही कहा जा रहा है कि लंदन कमर्शियल आर्बिट्रेशन सेंटर और सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर, इन दोनों के से ये आपका कह सकते हैं आइडिया लिया गया है। और बात की जा रही है आर्बिट्रेशन के साथ गवर्नमेंट ने कहा है कि वर्ल्ड क्लास फॉरेन कह सकते हैं यूनिवर्सिटीज भी यहाँ पर लगाई जाएंगी, ये बात कहा जा रहा है। तो आपको अब याद रखना है कि इंटरनेशनल जो आर्बिट्रेशन सेंटर होगा वो गिफ्ट सिटी में लाया जाएगा। कहाँ? गिफ्ट सिटी में लाया जाएगा। बेटा बजट की जो भी टोटल ऑल इन वन बातें हैं वो हमारी सफलता क्लासेस में आपकी पड़ी हुई हैं, आप उसमें जाके सब कुछ देख सकते हैं, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर बात आती है भाई गुजरात की। गुजरात के बारे में, गुजरात के बारे में क्या क्या बातें जानते हो? आर्बिट्रेशन का मतलब समझे, एनी इश्यूज आर्बिट्रेशन का मतलब I hope I hope so सभी को क्लियर होगा, ठीक है। अब आ जाओ भाई गुजरात के बारे में क्या बातें पता है, क्या नहीं पता है, किन किन चीज़ों में, आधी से ज़्यादा चीज़ों में तो भैया आपका गुजरात टॉप में है। अभी आगे पढ़ेंगे, आपके लिए शानदार क्वेश्चन है, उसी में बताएंगे कहाँ कहाँ गुजरात आपका टॉप में है, ये भी देखेंगे। तो भाई गुजरात कैपिटल 1 मई 1960 की फॉर्मेशन है, 1 मई 1960 की फॉर्मेशन है। कैपिटल होता है क्या? गांधीनगर। और ये गांधीनगर किनका निर्वाचन क्षेत्र है, जरा ये बताना तो, याद दिलाना तो, गांधीनगर किनका निर्वाचन क्षेत्र है? सबसे बड़ी सिटी जो होती है इनकी अहमदाबाद होती है, 33 डिस्ट्रिक्ट होते हैं। सीएम है भाई, सीएम कौन है? सीएम है इनके कौन है भाई? भूपेंद्र पटेल, भूपेंद्र भाई पटेल या भूपेंद्र पटेल सीएम होते हैं। और अगर मैं पूछ लूं भाई गवर्नर कौन होते हैं, तो ये आपके आचार्य देवव्रत। कौन होते हैं बेटा? आचार्य देवव्रत गवर्नर होते हैं। फिर अगर हम लोग बात करते हैं राज्यसभा की 11 और लोकसभा की, यहाँ पर क्या कह सकते हैं, लोकसभा की 26 सीटें पाई जाती हैं। फिर अगर हम लोग बात करें आगे की, तो यहाँ पर एरिया वाइज ये पांचवी रैंक होल्ड करता है, एरिया वाइज पांचवें स्थान पर है, जो कि बहुत पीछे नहीं है। और अगर बात की जाए तो अभी पशु, अब यहाँ का पशु कौन सा है भैया? एशियाटिक लॉयन, एशियाटिक लॉयन। आप ये जानते हो कि गिर नेशनल पार्क इन्हीं के लिए फेमस है। गिर नेशनल पार्क कहाँ होता है? यहीं गुजरात में होता है, जो इन्हीं के लिए फेमस भी होता है, ठीक है, ठीक है। पक्षी होता है भाई ग्रेटर फ्लैमिंगो। पक्षी क्या होता है बेटा? ग्रेटर फ्लैमिंगो पक्षी होता है, ग्रेटर फ्लैमिंगो पक्षी होता है। फूल होता है आपका मैरीगोल्ड, फूल होता है बेटा मैरीगोल्ड यहाँ पर फूल कहलाता है और यहाँ पर फल होता है मैंगो, फल होता है भाई आम यानी कि मैंगो फल होता है। और बात की जाए पेड़ कौन सा होता है भाई, बरगद, बरगद का पेड़ या बैनियन ट्री यहाँ पर आपको स्टेट ट्री होता है। गिर नेशनल पार्क भी आपका गुजरात में ही देखने को मिलता है। I hope तो सभी के क्लियर है। गुरमीत सिंह निकिता कहाँ के हैं, जो अब तो अभी आपने बोला ना गुरमीत सिंह, बेटा वो आपके उत्तराखंड के हो जाते हैं, उत्तराखंड के हो जाते हैं। क्लियर है? सेशन लाइक करते चलो लगातार, उत्तराखंड के हो जाते हैं, ये बात याद रखना। अब तो किसी को कंफ्यूजन नहीं होगी, ये आपके गुजरात के बारे में all in one static point हो गया। अब आओ और क्वेश्चन बड़े शानदार है, क्वेश्चन बड़े शानदार हैं। पहला स्पोर्ट्स यानी कि पहला खेल आ, कह सकते हैं खेल sports arbitration centre, sports arbitration केंद्र, ये आपका अहमदाबाद में आया है। अब मेरा क्वेश्चन ये नहीं है कि कहाँ पर आया, ये तो बता दिया, ये अब आ रहा है कि किसने इसका शुभारंभ किया है, किसने इसका उद्घाटन किया है, ये क्वेश्चन आ रहा है। ठीक है, ये क्वेश्चन आ रहा है। फटाफट से भाई देखते हुए चलते हैं। बेटा किस चीज की आपको पिक्स देखनी है, किस चीज की पिक्स देखनी है? अभी आर्बिट्रेशन सेंटर आया नहीं है ना, आर्बिट्रेशन सेंटर आ तो जाए तब तो दिखाएंगे ना। ठीक है, बताते हुए चलो। कंफ्यूजन है, क्या कंफ्यूजन है भाई? यहाँ पर बात करी जाए तो ये किन्होंने शुभारंभ किया? किरण रिजिजू, पीयूष गोयल, वीरेंद्र कुमार या फिर आपका ये अनुराग सिंह ठाकुर या धर्मेंद्र प्रधान। फटाफट से भाई देखते हुए चलना, ठीक है, फटाफट से देखते हुए चलना, क्या आंसर आना चाहिए। तो देखो भाई, देखो समझते हुए चलो, आंसर यहाँ पर रहना चाहिए कि दो में कंफ्यूजन हो रहा होगा, दो में कंफ्यूजन होगा। ऑप्शन नंबर थ्री बोल रहे हैं, कैफी बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर थ्री, वीरेंद्र कुमार। ठीक है, वीरेंद्र कुमार कौन है आपके? ये आपके सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट मिनिस्टर हैं, social justice and empowerment minister हैं। सोचो ये क्यों लाएंगे, ये क्यों लाएंगे, इनके मंत्रालय के अंतर्गत थोड़ी ना आएगा, है ना, इनके मंत्रालय के अंतर्गत थोड़ी ना आएगा। तो ये एक ऑप्शन है कैंसिल हो गया बेटा, ये ऑप्शन तो कैंसिल हो गया। अब समझना आगे की बात, अगर बात की जाए धर्मेंद्र प्रधान, ये आपके शिक्षा मंत्री हैं, एजुकेशन मिनिस्टर हैं, ये भी कैंसिल हो गया, एजुकेशन का लेना देना नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर ऑप्शन आता है पीयूष गोयल कॉमर्स कपड़ा मंत्री हैं, टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं, इनका भी कोई काम नहीं है। कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर, हाँ इसका भी कोई काम नहीं रहेगा, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मंत्रालय का भी कोई काम नहीं रहेगा, तो भैया एक ये भी कैंसिल हो गया। अब दो ऑप्शन है, या तो ये आपके स्पोर्ट्स मिनिस्टर हो सकते हैं, option number four sports minister हो सकते हैं, लेकिन भाई ये स्पोर्ट्स मिनिस्टर, ये sports and youth affairs minister या, या फिर ये आपके साथ ही साथ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी, क्या है, इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय भी यही संभाल रहे हैं। ठीक है, अब समझना आंसर क्या रहेगा, आंसर ऑप्शन नंबर फोर नहीं रहेगा और कैफी ने बिल्कुल सही जवाब दिया, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन किरण रिजिजू, जो आपके यहाँ पर लॉ और जस्टिस मंत्री हैं, लॉ और जस्टिस मिनिस्टर हैं। समझना आर्बिट्रेशन किससे रिलेट करता है, कोर्ट की जगह आता है ना ये, लॉ से रिलेट करता है, इसीलिए भाई आपका डिस्प्यूट कौन सॉल्व करता है, डिस्प्यूट कौन सॉल्व करता है, ये कानून के तहत होता है ना। ऑप्शन नंबर वन विजय, अनामिका, प्रेरणा भाई, कैफी, बहुत अच्छे, सचिन, श्रद्धा, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही होगा। अच्छा मुझे ये बताओ कि अभी हाल ही में ये नीट 3.0 का मैंने नाम सुना है, ये किसने लॉन्च किया? मुझे ये नहीं पता है कि ये नीट 3.0 ये किसने लॉन्च किया है। तो मैंने कहा था कि अगर तुमको नीट का मतलब पता है तो तुम बता लोगे। तो नीट 3.0 ये किसने लॉन्च किया था हाल ही में, ये बात याद रखना। ये national education alliance for technology कहा जाता है। क्या कहा जाता है? National education alliance for technology, और ई फॉर एजुकेशन यानी कि ई फॉर एजुकेशन मंत्रालय द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इसके अलावा पढ़े भारत ये भी लॉन्च हुआ है, ठीक है, पढ़े भारत जैसा भी आपके लिए कुछ लॉन्च हुआ है, ये भी लॉन्च किया गया। अच्छा अभी हाल ही में एक योजना न्यूज में रही थी जिसका नाम था सेहत योजना। कहा यह गया था ये जो सेहत स्कीम है इसके अंतर्गत जो दवाइयां हैं उनकी होम डिलीवरी हम करेंगे, उनकी दवाइयां हैं उनकी होम डिलीवरी हम करेंगे। और अगर आपसे पूछा जाए कि भाई दवाइयों की होम डिलीवरी करी जा रही है तो आपके हेल्थ मिनिस्टर होंगे जी नहीं, ये डिफेंस पर्सनल के लिए लाई गई है ये स्कीम, और ये आपके लिए रक्षा मंत्रालय द्वारा लाई गई थी, ठीक है, रक्षा मंत्रालय द्वारा ये सेहत स्कीम लाई गई थी। कंफ्यूज मत होना, I hope तो सभी को क्लियर होगा। सेशन लाइक करते चलो अगर समझ में आ रहा है। अब आगे का क्वेश्चन, हमारे honourable 48 chief justice of India हैं एन वी रमना जी, और तेलंगाना के सीएम हैं के चंद्रशेखर राव, और इन्होंने मिलकर, अब तेलंगाना के सीएम बोल दिया मेरे से आंसर निकल गया, ठीक है, आंसर आ गया है, ठीक है, मुझे यहाँ पे ये मेंशन नहीं करना चाहिए था, और आंसर आपके सामने, और ये आंसर आएगा बेटा हैदराबाद, आंसर तो सामने है, ठीक है। तो भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय आर्बिट्रेशन एंड मेडिएशन सेंटर, मध्यस्थता और मध्यस्थता केंद्र, भारत का पहला, ये ऑलरेडी कहाँ पर खुल चुका है? ये आपका हैदराबाद में आ चुका है, ऑप्शन नंबर थ्री। अरे भाई जब हमने बोल दिया है कि चंद्रशेखर राव जी ने इनॉग्रेट किया है तो हैदराबाद आंसर और ऑटोमेटिकली हो जाएगा ना, हैदराबाद आंसर ऑटोमेटिकली हो जाएगा। एक स्कीम मुझे याद आ रही है, लड्डू वितरण स्कीम, लड्डू डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम, लड्डू वितरण योजना, और ये योजना कहाँ से लॉन्च हुई थी भैया? इन्हीं गांधीनगर से योजना लॉन्च हुई थी। और डिफेंस एक्सपो जो कि यहाँ पर होनी है, ऐसा लग नहीं रहा कि होगी, लेकिन ऐसा भाई हो, हो क्या ना हो पता नहीं अभी तो। तो भैया डिफेंस एक्सपो ये मार्च के टाइम में होने की बात कही जा रही है 2022 वाली, और ये आपकी अब यहाँ यानी कि गांधीनगर में ही होगी, ये बात याद रखना। बेंगलुरु में भैया बात की जाए तो यहाँ पर आपका आ, ये आपकी कौन सी सिटी कहलाती है? ये आपकी टेक सिटी कहलाती है। और अब ये आपकी पहले हुआ करती थी कौन सी कैपिटल हुआ करती थी भारत की? स्टार्टअप कैपिटल, पर अब ये नहीं है, अब दिल्ली है, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी इसे कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भैया, ये खिजादिया वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी कहाँ पड़ता है? ये Khijadiya wild life sanctuary, answer बेटा क्या, आंसर क्या, I hope तो सभी को क्लियर होगा। ये खिजादिया वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी कहाँ पड़ता है ये बताना तो, और ये क्यों न्यूज में रहा, न्यूज में क्यों रहा ये बताना है आपको। वतन प्रेम योजना गुजरात, भाई बहुत अच्छे, वतन प्रेम योजना गुजरात, निकिता बहुत अच्छे। और क्या बेटा क्या गलत उत्तर है? हैदराबाद में आ रहा है बेटा, हैदराबाद में आ रहा है, कंफ्यूज मत होना। इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर पहला आपका हैदराबाद में लाया जाएगा, ठीक है, क्लियर है रॉबिन? कोई कंफ्यूजन हो तो बताते चलना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और अगर बात आ रहा है, अगर बात किया जा रहा है कि यहाँ पर, यहाँ पर बोला जाए तो कहा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। खिजादिया इंटरनेशनल आपसे बोला जाए, Khijadiya international wild life sanctuary ये कहाँ पर है, ठीक है। फाइव और टू यानी कि गुजरात और उत्तर प्रदेश, कंफ्यूजन हो रहा है। क्यों कंफ्यूजन हो रहा है, क्यों कंफ्यूजन हो रहा है? क्योंकि भाई रामसार साइट, जो दो न्यू रामसार साइट बनी है ना, वो यही है। जो न्यू रामसार साइट बनी है उनमें से दो न्यू रामसार साइट बनी है और ये भैया यही है, उनमें से दो में से एक यही है। पहली खिजादिया वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी जो कि ऑप्शन नंबर फाइव राहुल, प्रेरणा, मुकैफी बहुत अच्छे, सचिन ऑप्शन नंबर फाइव गुजरात रहेगा, प्रदीप बहुत अच्छे, विनोद ऑप्शन नंबर फाइव रहने वाला है। और दूसरा कौन सा है? दूसरा है बखीरा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी। समझना ये जो Bakhira wildlife, Bakhira wildlife sanctuary है ये हमारे प्यारे उत्तर प्रदेश वाला है, ठीक है, क्लियर है। तो ये दोनों एड ऑन हुआ, इसके अलावा हैदरपुर भी एड ऑन हुआ था उत्तर प्रदेश से, ठीक है। अब मुझे मैन्युफैक्चरिंग हब में भी टॉप बताओ और सर्विसेज में भी टॉप बताना है कि कौन सा है। सेवाओं में टॉप बताना है और मैन्युफैक्चरिंग में, दोनों में टॉप बताना है भाई कौन सा रहेगा। सेशन बेटा एक बार इसे जोरों शोरों से लाइक कर दो और बहुत कम पेस में लाइक आ रहा है, लाइक तेजी से आना चाहिए भाई। देखो पहले ये मैन्युफैक्चरिंग में टॉप रहा करता था महाराष्ट्र, लेकिन अब भूल जाना महाराष्ट्र, क्योंकि अब मैन्युफैक्चरिंग में गुजरात टॉप पे आ गया है। अब आंचल आयुषी बहुत अच्छे, गुजरात टॉप में आ गया है, लेकिन सर्विसेज में आज भी, और ये कथन किसका, ये आरबीआई ने बोला है, लेकिन सर्विसेज में आज भी आपका टॉप में कौन है? सर्विसेज में आज भी आपका महाराष्ट्र ही टॉप में है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग हब में अब गुजरात ने भाई रिप्लेस करी। अच्छा, फूड सेफ्टी एफएसएसएआई का यहाँ पर फूड सेफ्टी इंडेक्स आया था, याद आ रहा है, हेल्थ मंत्रालय ने लॉन्च किया था फूड सेफ्टी इंडेक्स। इसमें भैया लार्ज बड़े स्टेट में, बड़े राज्यों में टॉप में कौन है, बड़े राज्यों में टॉप में कौन है, फटाफट से देखते हुए चलते तो भाई बड़े राज्यों में टॉप में यहाँ पर गुजरात ही रहेगा। इसके अलावा एक लीड्स करके आई थी स्कीम, लीड करके आई थी जो आपकी कह सकते हैं ट्रेड वगैरह से रिलेटेड थी, उसमें भी आपका भैया गुजरात ही है जो टॉप में रहा था, उसमें भी गुजरात है जो टॉप में रहा था। आपसे बोला जाए, आपसे बोला जाए यहाँ पर अनीमिया मुक्त भारत में टॉप कौन है, अनीमिया मुक्त भारत में राजस्थान टॉप में, किसमें, अनीमिया मुक्त भारत में राजस्थान टॉप पर है, ये बात याद रखना। क्लियर आ रही है बात, कहाँ कहाँ गुजरात ने टॉप किया है, कहाँ कहाँ भाई गुजरात ने टॉप किया है। I hope so आपको ये क्लियर रहेगा सारी की सारी बातें क्लियर है, आ, सभी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। और इसके अलावा अगर आपको पता हो कि एनर्जी पुरस्कार अभी हाल ही में किसने किया, सोलर रूफ टॉप इंस्टॉलेशन में भी आपका एक टाइम पे गुजरात ही टॉप में रहा था। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट न्यूज। भाई फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास, अभी यहाँ पर आपका आईबीपीएस पीओ मेंस के क्वेश्चन में ये क्लास पूछ ली गई थी कि कौन सी क्लास की आईएनएस का था क्वेश्चन, ठीक है, ये पूछा गया था जो कि हम लोग इग्नोर करते थे, याद आ रहा है ना, ये को पूछा गया था और अब इसको इग्नोर नहीं करना है। बैंकिंग मेंस का क्वेश्चन था इस बार का, ठीक है। समझते चलना कहा क्या जा रहा है, कहा ये जा रहा है बेटा, कहा ये जा रहा है पांचवी scorpion class made in India पनडुब्बी, इसने जो है पहला सी ट्रायल कर लिया, पहला सी ट्रायल अपना पहला समुद्री परीक्षण के लिए ये रवाना हुई। अब आपसे क्वेश्चन में आएगा कि कौन सी है, क्या नाम रहेगा इस स्कॉर्पियन क्लास पनडुब्बी का, या फिर कौन सी क्लास की है, या फिर इसको किसने बनाया। काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आ रहे हैं और आगे देखते हैं कि क्या कहा जा रहा है। बिल्कुल अभी वो भी डिस्कस करेंगे, ठीक है, ओके। अ, अगर बात की जाए, ठीक है, अगर बात की जाए तो ये सब मरीन यार्ड 11879 यहाँ पर ये डिजाइंड है। और बात की जाए इसका कंस्ट्रक्शन किसने किया है, मझगांव डॉक शिप बिल्डर से, स्टार मार्क कर लेना, क्वेश्चन आता है, ठीक है। इन्होंने नेवल ग्रुप ऑफ फ्रांस के नेवल ग्रुप के साथ मिलकर इसको बनाया था, जिसका नाम था भैया वगीर। इसका नाम क्या है था, वगीर था। और जब ये आया था सर्विस पे। इसके अलावा बात की जाए, इसके अलावा बात की जाए तो सबमरीन का नाम, ये जो आईएनएस वगीर है पनडुब्बी का नाम, ये कहाँ से आया, ये रशिया की वेरा क्ला, वेला क्लास पनडुब्बी से इसका नाम लिया गया। ये सिर्फ फैक्चुअल पॉइंट है, जिसने रशिया में 1973 से 2001 तक यहाँ पर काम किया, उसी के नाम से इसका नाम उठाया गया है। इसको मझगांव शिप बिल्डर्स ने बनाया है, ये बात कही जा रही है। और पांचवी है, अगर फिफ्थ क्लास है तो बाकी की कौन सी है वो भी बताएंगे। तो बेटा टोटल है छह कलवारी क्लास पनडुब्बियां बनाई गई थी, जिसको डिजाइन किया था फ्रेंच कंपनी, डिजाइन किया था फ्रेंच कंपनी और कंस्ट्रक्ट मझगांव ने किया था। और बात की जाए तो कौन कौन सी हैं, तो देख लो यहाँ पर बात की जा रही है, यहाँ पर बात की जा रही है दो सबमरीन्स हैं स्कॉर्पियन क्लास की, जो आपकी कलवारी और खंदेरी है, तो यहाँ पर पहली और दूसरी। फिर तीसरी पनडुब्बी आती है कारंज, जिसने, और फिर आती है चौथी पनडुब्बी जिसका नाम होता है वेला, और पांचवी आपके वगीर, और छठी जो तैयार हो रही है वो वागशीर। तो आपका एक दो तीन चार पांच और छह सारी की सारी जो कह सकते हैं पनडुब्बियां हैं, सबका नाम यहाँ पर लाइन से दिया गया, कलवारी, खंदेरी, कारंज, वेला और आपका ये जो वगीर तो है ही, और साथ ही साथ वागशीर ये भी रहने वाला है आंसर। क्लियर है भाई, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं? I hope so सभी के यहाँ पर क्लियर होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो आईएनएस वगीर आपको देखने को मिलेगा, मझगांव शिप बिल्डर्स ने इसको बिल्ड किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई कि अगर बात की जाए नेवी के बारे में, भाई इंडियन नेवी, भारतीय नौसेना, क्या क्या बातें जानते हो फटाफट से बता दो इंडियन नेवी के बारे में क्या क्या। और हम सारे डिफेंस डेज जो हैं यहाँ पर मेजर डिफेंस डेज वो भी डिस्कस करेंगे, और सुनते हुए चलना क्या रहेगा। तो भैया आपका बात की जाए तो इंडियन नेवी, नेवी डे कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को। आपसे पूछा जाएगा ऑपरेशन बताओ जिसके अंदर मनाया जाता है, ऑपरेशन त्रिदंत भाई, जिसके अंतर्गत 1971 में कराची पोर्ट में पाकिस्तान की शिप पर अटैक किया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद बात की जाए तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के चीफ कौन है, नेवी चीफ कौन है, इनका नाम क्या है भैया, क-, क्या नाम है इनका? करमबीर सिंह नाम है। क्या नाम है? करमबीर सिंह नाम है, बताते चलना। वाइस चीफ सतीश नामदेव गौरमोड़े, और ये क्यों बता रहे हैं, इनका भी लेटेस्ट अपॉइंटमेंट है, एस एन गौरमोड़े अपॉइंटमेंट इनका लेटेस्ट अपॉइंटमेंट है। और इनके चीफ बता दो एक बार, इसे मुझे चीफ बता दो, याद नहीं आ रहा, चीफ बता दो, याद नहीं आ रहा क्या चीफ रहेंगे। और अगर बात की जाए तो भैया आर्मी डे कब मनाया जाता है, आर्मी डे कब मनाया जाता है ये बताते हुए चलना। तो भैया आर्मी डे आपका मनाया जाता है पंद्रह फरवरी, पंद्रह जनवरी, पंद्रह फरवरी निकल सॉरी पंद्रह जनवरी। फिर उसके बाद नेवी डे बता दिया। एयरफोर्स डे, भाई एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? 8 अक्टूबर का, क्या 8 अक्टूबर एयरफोर्स डे मनाया जाता है। और फिर आपका इंडियन कोस्ट गार्ड डे, जो अभी हमने पढ़ा इसके बारे में, इंडियन कोस्ट गार्ड डे ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 फरवरी को। ये सारे दिन देखे मुझे इनके आपने चीफ किसी ने नहीं बताया भाई, कोई इनके चीफ आर हरि कुमार अर्जुन ने बताया, अर्जुन ने बताया है कि भाई आर हरि कुमार नेवी चीफ है, इनका नाम याद रखना, आर हरि कुमार नेवल चीफ रहेंगे। क्लियर है सभी के। और भैया केवड़िया रेलवे स्टेशन, अभी मैंने ये पॉइंट बताना मिस हो गया था, गुजरात में होता है केवड़िया रेलवे स्टेशन। क्यों बता रहे हैं? क्योंकि इसका नाम बदल के एकता नगर रेलवे स्टेशन हो गया, नाम बदल के एकता नगर रेलवे स्टेशन हो गया है। ये बात याद रखना, गुजरात में बात की जाती है, रिवीजन पॉइंट है, इंपॉर्टेंट लिख लेना कहीं पे, ठीक है। सेशन लाइक करते चलो भाई, एक बार इसे सेशन लाइक करना है और देखते चलते हैं क्या आ रहा है। भाई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सबसे बड़ी बैंक है आपकी, और इन्होंने सूर्य शक्ति सेल लॉन्च किया है। किसके साथ पार्टनरशिप करके? टाटा के साथ पार्टनरशिप करके, जिससे कि सोलर प्रोजेक्ट के लिए भाई यहाँ पर क्या कहा जा सके, सोलर परियोजनाओं का वित्त पोषण किया जा सके, फाइनेंसिंग की जा सके। इसके लिए भारतीय स्टेट बैंक ने सूर्य शक्ति सेल लॉन्च किया है। किसके साथ मिलकर बेटा? टाटा के साथ मिलकर। किसके साथ मिलकर? टाटा कंपनी के साथ मिलकर इन्होंने ये यहाँ पर अग्रीमेंट किया है और ये काम किया है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हुआ क्या है। तो भैया सोलर पावर प्रोजेक्ट होते हैं, उनको वित्त पोषण करना, उसमें पैसा लगाना, फाइनेंस करनी है, जिसके लिए एसबीआई ने कहा है कि हम टाटा के साथ मिलकर सूर्य शक्ति सेल लॉन्च करेंगे, टाटा पावर सोलर सिस्टम के साथ मिलकर। अब सूर्य शक्ति सेल करेगा क्या? जितने भी सोलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड एक मेगावाट तक के जितने भी सोलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड लोन वगैरह आएँगे उनकी फाइनेंसिंग यहीं से होगी, ठीक है। और कहा जा सकता है कि यहाँ पर चाहे वो बिजनेस एंटिटीज हो, चाहे वो घरेलू पर्पस के लिए इंस्टॉल किया जा सके, उस सब के लिए पैसा देगी एसबीआई। और बैंक का एम यही है कि यहाँ पर डिजिटली, डिजिटली जो है और बिना किसी दिक्कत के सोलर प्रोजेक्ट्स के लिए पैसा लाया जा सके, जिससे कि सोलर प्रोजेक्ट को आगे के लिए बढ़ावा दिया जा सके। और इसके साथ एसबीआई के बारे में बात की जा रही है तो कॉम्पिटिटिव रेट्स में ये काम करेगा। क्लियर है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अपने में इंपॉर्टेंट बैंक है और इसके फैक्ट आते हैं भैया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया स्थापना दिवस मनाया है इन्होंने भी। एसबीआई के बारे में बात की जाए तो भाई एसबीआई के बारे में क्या क्या बातें पता है, फटाफट से देखते हुए चलते हैं। तो यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय स्टेट बैंक, जिसको आप इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से पहले जानते थे, किस नाम से जानते थे? याद रखो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और इसमें तीन यहाँ पर प्रेसिडेंसी बैंक थी, bank of Maharashtra, bank of Madras, bank of Bombay और बैंक ऑफ कलकत्ता। तीनों बैंकों का मर्जर हुआ और इंपीरियल बैंक बना। और इंपीरियल बैंक बना 1921 में, लेकिन 1955 में इसका भैया हो गया राष्ट्रीयकरण। और जैसे ही इसका राष्ट्रीयकरण हुआ वैसे ही इसका नाम हो गया, इसी का नाम हो गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और एसबीआई की बात करी जाए तो भाई 1 जुलाई को इन्होंने अपना छाछठवां स्थापना दिवस मनाया था। कब? पिछले साल 1 जुलाई को इन्होंने अपना छाछठवां स्थापना दिवस मनाया था पिछले साल। ये बात याद रखना, 1955 को यहाँ 2021 में इन्होंने यहाँ छाछठवां स्थापना दिवस भी मनाया था। और बेटा चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खरा। और हेडक्वार्टर कहाँ है? ऑफ कोर्स इसका हेडक्वार्टर होता है मुंबई में। हेडक्वार्टर कहाँ होता है? मुंबई में होता है, ये बात याद रखना। एसबीआई की बात की जा रही है। फ्लोटिंग एटीएम पहला केरला, दूसरा कहाँ? दूसरा कहाँ? डल लेक, जम्मू कश्मीर। याद रखना। क्वेश्चंस बड़े शानदार हैं। आईएमपीएस ऑनलाइन ट्रांजैक्शन लिमिट इन्होंने बढ़ा दी है। जब मैंने ये न्यूज़ पढ़ाई थी आईएमपीएस के वगैरह के बारे में भी मैंने बताया था। और इन्होंने क्या किया, एसबीआई ने इसी की लिमिट बढ़ा दी है। और लिमिट बढ़ा के ई नाव क्या है? बिल्कुल बेटा, ई नाव भी एसबीआई ने लॉन्च किया है इंडियन नेवी के लिए, पर्सोनल के लिए ई नाव का कह सकते हैं कार्ड लॉन्च किए हैं। और ये आपके आईएनएस विशाखापट्टनम से लॉन्च किया गया था। एसबीआई ने नेवल के लिए, नेवी के लिए लॉन्च किया। बिल्कुल बात की जाए ये लिमिट अब 2 लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है बेटा? 5 लाख कर दी गई है। 5 लाख। बिल्कुल विनोद, 3 प्रेसिडेंसी बैंक का मर्जर होता है, bank of Calcutta, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास। ठीक है, 2 लाख से यह लिमिट बढ़ा के 5 लाख कर दी गई है। आईएमपीएस की ट्रांजैक्शन से लिमिट बढ़ा दी गई है। और ये एसबीआई ने अपने कस्टमर्स के लिए किया है डिजिटल बैंकिंग को प्रमोट करने के लिए। बहुत अपना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसके अलावा एसबीआई ने देखो ये क्वेश्चन समझना और ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है और जितने भी एग्जाम है सबके लिए रेलेवेंट है। एसबीआई ने फार्मोसा बॉन्ड्स, भाई ये आपसे बात की जा रही है, क्या फार्मोसा बॉन्ड्स की बात की जा रही है इससे रिलेटेड, और कहा क्या जा रहा है आओ ये देखते हुए चलते हैं। तो कहा जा रहा है कि एसबीआई ने क्या किया है, एसबीआई ने मनी रेज की है, ठीक है, किसके थ्रू, किसके थ्रू, फार्मोसा बॉन्ड के थ्रू 300 मिलियन जो है यहाँ पर रेस किया है एसबीआई ने, उठाया है 300 मिलियन फार्मेसा बॉन्ड्स की मदद से। और ये जो फॉर्मेज, फार्मोसा बॉन्ड्स है, और इसी के साथ साथ इसको भैया कहा जा रहा है फार्मोसा बॉन्ड जो है ये आपका कौन से देश का आप कह सकते हैं बॉन्ड है, ये कहा जा रहा है। और इसका इशुएंस अब इंडिया आईएनएक्स गिफ्ट आईएफएससी में लिस्ट भी हो गया है। और बात की जा रही है भाई यही फार्मोसा बॉन्ड जिसके थ्रू पैसा इन्होंने रेस किया है, ये कौन से देश में इशू किया जाता है, ये बॉन्ड किस देश में इशू किया जाता है। क्वेश्चन ऐसे ही आता है, बैंकिंग वाले ऐसे ही क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक है। तो भाई अगर बैंकिंग में दिए होगे तो पता होगा कि क्या हालत हो रखी है, ठीक है। तो ताइवान आंसर रहेगा बेटा, ताइवान आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर थ्री ताइवान आंसर रहेगा, ये बात याद रखना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और बेटा नोट और कॉइन्स की प्रिंटिंग और मिंटिंग होती, पर जब नोट की बात की जाए तो इसकी अपने यहाँ जो है प्रिंटिंग मिंटिंग होती नोट्स और कॉइन्स की, सिक्योरिटी प्रिंटिंग और मिंटिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के लिमिटेड के थ्रू, ठीक है। यहाँ पर एस बेटा इंडोनेशिया क्यों बोल रहे हो, इंडोनेशिया में अभी क्या हुआ है, कैपिटल बदली है, ठीक है, नूसंतारा हुई थी कैपिटल, याद आ रहा है, वो काम हुआ था वहां पे, तो कंफ्यूज मत होना, ताइवान से लिया गया ये, ठीक है। आगे की बात करी जाए और आगे ये जो भैया क्वेश्चन है बड़ा मजेदार क्वेश्चन ये आ रहा है आपके लिए, सेशन एक बार से बेटा लाइक करते चलना। यहाँ पर कहा जा रहा है कि यहाँ पर सिक्योरिटी प्रिंटिंग और मिंटिंग, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी से भी, चाहे आप किसी से भी कह सकते हो, को-, कोई भी एग्जाम दे रहे हो, क्योंकि ये आपका सेंट्रली इंपॉर्टेंट है। तो S P M C, M C I L के बारे में बात की जाए, इन्होंने नई अपनी प्रिंटिंग लाइंस खोली है और कहाँ पर खोली है, तो बेटा देखो टोटल यहाँ पर चार प्रिंटिंग प्रेस होती है, ठीक है, टोटल चार प्रिंटिंग प्रेस होती हैं। यहाँ पर दो आपकी, अ, भा-, भारत सरकार संभालती है और दो आपकी आरबीआई संभालती है। तो आपकी बेसिकली चार प्रिंटिंग प्रेस कौन सी होती है, देवास, नासिक, मैसूर और सलबोनी, ठीक है। अब जो बात की जाए देवास, नासिक, मैसूर और सलबोनी, तो यहाँ पर अगर बात की जाए यहाँ कौन सी जो, कौन सी दो जगह है, नासिक, मैसूर और सलबोनी, ये चार जगह, ठीक है। अब यहाँ पर कहाँ पर इन्होंने अपना नया बैंक नोट प्रिंटिंग लाइंस खोली है, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर फाइव अक्रम जगजीवन प्रेरणा भाई सभी का आंसर सही है, बोथ वन एंड टू देवास और नासिक में खोली गई है। देवास कहाँ है भैया, एमपी में, नासिक महाराष्ट्र में, मैसूर आपका कर्नाटक में और सलबोनी आपका वेस्ट बंगाल में होता है, जिसमें से सलबोनी और कह सकते हैं सलबोनी और मैसूर जो होता है, क्या सलबोनी और मैसूर जो होता है वो भारतीय बा-, रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड के अंतर्गत आता है, ये बात याद रखना। ये आपकी पूरी बात होगी, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आरबीआई ने भैया डिजिटल पेमेंट इंडेक्स, आपको पहले ही पता था ऐसा कोई इंडेक्स आएगा, और आरबीआई ने क्या कर डाला है, डिजिटल पेमेंट इंडेक्स ले आए हैं, और इस इंडेक्स के हिसाब से कहा गया है कि भारत में डिजिटल पेमेंट अब बढ़ के कितना हो गया है, ये आपसे कहा गया। क्या कहा गया, भारत में डिजिटल पेमेंट अब बढ़ के कितना हो गया है, ये पूछा गया है। तो आरबीआई ने अनाउंस करा है कि डिजिटल मोड के थ्रू जो भारत में पेमेंट हुआ है, ये दोनों आंकड़े याद रखने, ये कितने से बढ़ा है, ये थर्टी नाइन 6.64% से बढ़ा है। यानी कि पहले यहाँ पर कहा जाता है कि दो हज़ार दो सौ सत्रह पॉइंट सात चार इतना हुआ करता था आपका यहाँ पर डिजिटल पेमेंट, पर अब इसी में यहाँ पर इंक्रीज हुआ है, बढ़ोतरी हुई है। और बढ़ के ये कितना हो गया, बढ़ के ये कितना हो गया है, ये बढ़ के हो गया बेटा तीन सौ चार दशमलव तीन सौ चार दशमलव जीरो छः बढ़ के ये हो गया। और ये आंकड़े डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। आरबीआई से रिलेटेड दुनिया में जो भी न्यूज होती है वो कभी, और ये कौन कब तक का आंकड़ा है, हर सितंबर 2021 के आंकड़े के हिसाब से कहा जा रहा है। और ये ऐसी आरबीआई से रिलेटेड जितनी भी न्यूज है ये हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में पतंजलि आयुर्वेदिक लिमिटेड के साथ मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, इसमें एनपीसीआई के साथ पार्टनरशिप करके पतंजलि और निम्नलिखित में से किस बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है ये बताना है आपको। तो ये कौन से बैंक के साथ मिलकर ये क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया गया है, तो ये आपके लिए नन अदर दैन हो जाता है बेटा Punjab national bank. Ganga expressway के लिए फाइनेंसिंग इसी पंजाब नेशनल बैंक ने किया है, याद रखना। पीएनबी और एसबीआई के बारे में फ्लोटिंग एटीएम इन्होंने लॉन्च किया था, कहाँ पर, डल लेक में दूसरा था, पहला ऑलरेडी केरल में लॉन्च किया गया था। क्लियर है? ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर एसबीआई नहीं होगा, ये आपका पतंजलि के साथ आपका पंजाब नेशनल बैंक होगा, याद रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आ गया प्रेस फ्रीडम। देख रहे हो ना, इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 आ गई है। इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 आ गई है। क्वेश्चन कौन रिलीज करता है, कौन रिलीज करता है, और ये क्वेश्चन आने के भाई बड़े हाई चांस है। सिर्फ दो क्वेश्चन इस पूरी न्यूज से बनेंगे, और कौन से वो दो क्वेश्चन है अभी हम आपको बताते हैं। भारत का प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट आई है, भारत की प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट आई है, क्या रहने वाला है आओ देखते हैं क्या कहा जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि India press press freedom report आई है जिसको रिलीज करता है भाई राइट्स और रिस्क एनालिसिस ग्रुप। ये मार्क कर लो, राइट्स और रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर ना ले जाना, वो कौन रिलीज करता है अभी बताएंगे। Right and risk analysis group ने रिलीज किया है किसको, यहाँ पर इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट आ गई है। इस रिपोर्ट के हिसाब से तेरह मीडिया हाउस और जो न्यूज़पेपर है जिनको टारगेट किया जाता है देश में, 108 जर्नलिस्ट को अटैक किया जाता है देश में, जिसमें से छह जर्नलिस्ट मारे भी जाते हैं, ये आंकड़ा आया है। लेकिन क्वेश्चन की बात देखो ये होती है कि हाईएस्ट नंबर ऑफ अटैक जो जर्नलिस्ट पे होते हैं, अपने यहाँ पत्रकारों पे होते हैं, वो कहाँ पे होते हैं, तो वो होते हैं भैया आपके केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अगर बात की जाए भारत में अटैक होते हैं जो जर्नलिस्ट पे, जितने भी जर्नलिस्ट पे जो भी पत्रकार होते हैं उन पर जो हमले किए जाते हैं वो जम्मू कश्मीर में होते हैं। पच्चीस अटैक से ज्यादा यहाँ पर हुए हैं। इसके अलावा सेकंड हाईएस्ट में दूसरे स्थान पर कौन है, आपका प्यारा उत्तर प्रदेश रहता है, और जहां पर तेईस हमले हुए हैं। और तीसरे स्थान पर यहाँ पर बात की जाए आपका मध्य प्रदेश रहता है, तो मध्य प्रदेश वालों ये याद रखना, ठीक है। फिर उसके बाद आपका चौथे स्थान पर यहाँ पर कह सकते हैं तीसरे पे मध्य प्रदेश जहां सोलह हमले, फिर चौथे पे त्रिपुरा, चौथे पे त्रिपुरा, और पांचवें पे आपका दिल्ली होता है। ये टॉप फाइव जगह है जहां सबसे ज्यादा जर्नलिस्ट पे अटैक होते हैं। और टॉप में कौन है भैया? आपका जम्मू और कश्मीर रहता है। टॉप में जम्मू एंड कश्मीर रहता है। Risk right and risk analysis ये रिलीज करता है। अब अगर यहाँ पर बात की जाए तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, क्या वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स ये आता है? क्या वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आता है? अब इस इंडेक्स को रिलीज कौन करता है, ये आपसे क्वेश्चन आता है। इस इंडेक्स को यहाँ पर कौन रिलीज करता है, ये क्वेश्चन आता है। पता है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं पता है तो जान लो इस इंडेक्स को रिलीज करते हैं रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। कौन रिलीज करते हैं इस इंडेक्स को? भैया इस इंडेक्स को रिलीज किया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा। ये बात याद रखना, कौन रिलीज करते हैं? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। ये पूछा जाता है रिलीज किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। I hope so clear है। Reporters without, reporters without borders. तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि जब ये क्वेश्चन आएगा तो ये जरूर ऑप्शन में दिखेगा, लिख के ले लेना, लेकिन ये आपका आंसर नहीं होगा, ये बात याद रखना। और अगर आपसे बात की जाए कि 2021 के आंकड़ों के हिसाब से वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम में भारत की रैंक कितनी रही थी 2021 के आंकड़ों के हिसाब से, तो ये आपकी 142 रैंक पे हमारा भारत रहा था इस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स पे 2021 में। बेटा दोनों में डिफरेंस ये है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम में दुनिया भर को देखा जाता है और इंडिया के प्रेस फ्रीडम में आपका ये भारत के रिपोर्टर्स की बात की जाती है, बस इतना ही फर्क है। बात दोनों में सेम होती है कि कौन यहाँ पर कह सकते हैं कि <clears throat> कौन यहाँ पर आपका कह सकते हैं कहाँ पर सबसे ज्यादा फ्रीडम होती कहाँ नहीं। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम में जो है इंडिया 142 रैंक पे रहेगा 2021 के हिसाब से, ये बात याद रखना। क्लियर है। टॉप पे नॉर्वे रहा था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और स्टेट्स की रैंकिंग। तो भैया अभी जम्मू कश्मीर से मुझको कुछ याद आ रहा है, जम्मू कश्मीर और गुड गवर्नेंस इसको रिलेट कर रहे हैं, और हम क्यों रिलेट कर रहे हैं जम्मू कश्मीर और गुड गवर्नेंस को यहाँ सुशासन से रिलेट क्यों किया जा रहा है, ये बताते चलो। सेशन है, लाइक करो भाई, लाइक बहुत धीमे से है, लाइक तेज बढ़ाओ, और तब तक हम इसके आंसर देते हैं। ये होल्ड पे रखना, दिमाग में रखना, मैंने क्या कहा है, गुड गवर्नेंस और जम्मू कश्मीर इसको रिलेट क्यों कर रहे हैं ये बताना है आपको, ठीक है भाई। गुड गवर्नेंस इंडेक्स में जम्मू कश्मीर टॉप में नहीं था, उसमें तो गुजरात टॉप में रहा था, तो हुआ क्या है इससे रिलेटेड ये बताना है। तब तक हम पहले ये क्वेश्चन देखते हैं। सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना में इनमें से कौन सा यहाँ पर राज रहा है? तो ये रहा है आपका none other than Maharashtra. Maharashtra की बात की जाए आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना में सबसे ज्यादा जो लाभ मिला है लाभार्थियों में सबसे ज्यादा अधिकतम संख्या आपके कौन है, अधिकतम संख्या आपके लिए रहती है किसकी, यहाँ पर रहती है महाराष्ट्र की। पॉइंट नंबर वन ये हो जाता है। बाकी कर्नाटक यहाँ पर स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स में टॉप रहा है। आगे की बात है पंचायती राज में उत्तर प्रदेश टॉप में रहा है। आगे की बात की जाए तो नितिन गडकरी जी ने विंटर सेशन रहा था पार्लियामेंट का, जिसमें बात की थी इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में, और कहा था कि वो कौन सा राज्य है सबसे ज्यादा जहां पर पंजीकृत इलेक्ट्रिक व्हीकल्स देखने को मिलते हैं, और ये राज्य कौन सा है? अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है। और अगर आपसे पूछा जाए कि अभी हाल ही में इलेक्ट्रिक बस कहाँ पे आई है, इलेक्ट्रिक बस दिल्ली सरकार लाई है, भूलना मत, इलेक्ट्रिक बस हाल ही में दिल्ली सरकार लाई है। उड़ीसा में गंजाम गांव जहां पर बाल विवाह रोक दिया गया, बाल विवाह अब नहीं होते। क्लियर है। वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ देखने को मिलता है भैया? इनमें से कहाँ पर वाल्मीकि आपका नेशनल पार्क कहाँ देखने को मिलता है? ये भैया अपने यहाँ पर आपके बिहार में देखने को मिलता है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। और सबसे पुअर स्टेट कौन सा होता है? सबसे गरीब स्टेट नीति आयोग ने कहा है ये भी बिहार रहता है, ये बात रखना, नीति आयोग के हिसाब से रहता है। और सुशासन में क्या हुआ है, पहली बार कहा था, कहा अमित शाह जी ने कहा था कि ये जो सुशासन सूचकांक है ये किसी एक राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ के डिस्ट्रिक्ट के लिए लाया जाएगा, और वो कौन सा है? जम्मू कश्मीर। तो for the first time Jammu Kashmir के जो भी जिले हैं ना उनके लिए क्या कहा जा रहा है, उनके लिए सुशासन सूचकांक लाया जाएगा, और ये अमित शाह जी ने लेटेस्ट में लाए थे। इसको याद रखना। सेशन जोरों शोर से लाइक कर दो और जानने वालों तक शेयर भी करना है। अब देखो क्या हुआ है, ये ऐड देखते हो ना, क्या हुआ है, टाटा स्काई अब हो गया है टाटा प्ले, यानी कि इंडियन एंटरटेनमेंट प्लेटफॉर्म है भैया जिसका नाम है टाटा स्काई। और अगर बात की जाए तो अब ये टाटा प्ले के नाम से जानोगे, ठीक है, याद आ रहा ना, टाटा स्काई अब टाटा प्ले हो गया है। क्या हुआ है आओ देखते हैं। और इसमें जो याद करने वाला पॉइंट है ये इतना ही नहीं है, आगे देखो क्या पॉइंट है, क्योंकि न्यूज आजकल डीप आ रही। तो 15 साल बाद रीब्रांडिंग हुई है टाटा स्काई की, और टाटा स्काई ने कहा है अब हम अपने नाम से स्काई हटा देंगे और ले आएंगे प्ले, यानी कि अब हो जाएगा टाटा प्ले। टाटा प्ले यानी कि टाटा स्काई या टाटा प्ले 2006 में आया था। और टाटा सन्स, अब देखो किनका किनका ज्वाइंट वेंचर है, क्वेश्चन से डीप आना होगा तो बस यहीं से आ जाएगा। ये टाटा सन का यहाँ पर 60% स्टेक है, वॉल्ट डिज्नी कंपनी का 30% स्टेक है, और टेमासेक होल्डिंग सिंगापुर का यहाँ पर 10% का इसमें स्टेक रहता है। क्वेश्चन आएगा तो यहीं से बन के आएगा, ठीक है। डीटीएच कंपनी, इन्होंने नेटफ्लिक्स के साथ भी, नेटफ्लिक्स के साथ भी भैया पार्टनरशिप की है और कहा है कि अपना नया ओटीटी कंटेंट भी भैया इनको टाटा प्ले को दिया जाएगा। और बेसिकली टाटा प्ले तेरह, तेरह लीडिंग ओटीटी के साथ ऑलरेडी काम कर रहा है। ये सारे पॉइंट बनते हैं, पर इंपॉर्टेंट ये जो मैंने अंडरलाइन किए हैं ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट आपके लिए होते हैं, ठीक है भैया। टाटा यहाँ पर सबको याद होगा, सभी को, I hope तो क्लियर है। चलो हाँ जी, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, राइट, ठीक है। चलो चलते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन है जिन्होंने इस बार आईपीएल की स्पॉन्सरशिप ले ली है। तो भैया चाइनीज मोबाइल, जब चाइना इंडिया डिस्प्यूट चल रहा था ना, तब उस टाइम पे क्या हुआ था, वीवो ने कहा था अब हम स्पॉन्सरशिप नहीं लेंगे, तो फिर उसके बाद खैर वीवो वापस से स्पॉन्सर करने लगा था। क्वेश्चन क्या आ रहा है, क्वेश्चन आ रहा है, फटाफट से देखते चलो। क्वेश्चन यहाँ पर सिर्फ इतना सा आ रहा है कि अब इनकी स्पॉन्सरशिप कौन करेंगे, तो भैया अपने प्यारे टाटा वाले, अपने प्यारे टाटा ग्रुप अब इसकी स्पॉन्सर करेंगे किसको, इंडियन प्रीमियर लीग को भूलना नहीं है, आईपीएल को अब स्पॉन्सर करेंगे कौन? टाटा भाई, टाटा स्पॉन्सर करेगा, रिलायंस नहीं, टाटा ग्रुप स्पॉन्सर करेगा। शालिनी बहुत अच्छे, टाटा स्पॉन्सर करेगा। आगे बढ़ते हैं, एयर इंडिया याद आ रहा है, एयर इंडिया याद आ रहा है, कुछ ऐसा कुछ पढ़ाया था तो भाई याद कैसे नहीं आएगा, याद आना चाहिए। तो यहाँ पर समझना हुआ क्या है, टाटा अब finally Air India Tata group का पार्ट हो गया और आप जानते होंगे वापस मिल गया है। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो ये आपका एयर इंडिया कब फॉर्म हुआ था, यहाँ पर बात की जाए तो टाटा ग्रुप ने यहाँ पर एयर इंडिया को टाटा एयरलाइंस के नाम से कब बनाया किया था, कब स्थापित किया था, ये बताना है। वर्ष होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर, वर्ष होगा 1932। वर्ष क्या होगा 1932। और भैया अगर आपसे पूछा जाए इसका राष्ट्रीयकरण किसका, एयर इंडिया का, एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राष्ट्रीयकरण हुआ था तभी तो सरकार के हाथ में आई थी और अब सरकार ने वापस इसको दे दिया टाटा को। तो भैया इसका राष्ट्रीयकरण 1953 में हुआ था और इसका फॉर्मेशन 1932 में हुआ था। टाटा द्वारा ही इसको फॉर्म किया गया था, टाटा एयरलाइंस द्वारा, लेकिन 1953 में ये एयर इंडिया क्या फिर हो गया और इसमें एयर इंडिया को 1953 में भारत सरकार ने अपने अंतर्गत ले लिया। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के चेयरमैन कौन है इस टाइम पे? और भैया ये आपके पहली बार कोई भारतीय हैं जो वर्ल्ड स्टील जो है 2021-2022 के लिए यहाँ पर अध्यक्ष बने हैं विश्व स्टील एसोसिएशन के। और ये कौन रहेंगे? एआईआईबी के वाइस प्रेसिडेंट कौन है? एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट ये आपके उर्जित पटेल हैं। एस सोमनाथ इसरो के चीफ हैं, इसरो के चीफ हैं। संजीव मेहता भैया फिक्की के आपके अध्यक्ष, फिक्की के प्रेसिडेंट हैं। और अगर बात की जाए तो यहाँ पर क्या आंसर रहेगा ये आपको बताते हुए चलना है, क्या आंसर रहेगा ये आपको बताते हुए चलना है, ठीक है। तो भैया अगर बात की जाए अगर बात की जाए तो आंसर रहेगा भाई वेरी। और जीए सत श्रीनिवास मूर्ति भैया लेटेस्ट अपॉइंटमेंट है डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट लेबोरेटरी। किसके भाई? डिफेंस लिख लो, defence research and development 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 laboratory के लैब के ये क्या है, डीआरडीएल के ये आपके डायरेक्टर घोषित हुए हैं। ये लेटेस्ट बिल्कुल ताजा ताजा बताना है आपको, लेटेस्ट बताना है, ये वाला आपको याद रखना है, ठीक है। पॉइंट आंसर रहेगा सज्जन जिंदाल। सज्जन जिंदाल की बात की जाए तो ये आपके ऑलरेडी जिंदाल ग्रुप का नाम आपका इंडिया में फेमस है और ये आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही रहेगा जो आपके पहली बार कोई भारतीय अध्यक्ष बना है। नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं और भैया दुनिया के वर्ल्ड चैंपियन कार्लसन, इन्होंने भैया टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट 2022 अपने नाम किया है। आओ देखते हैं, क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा भैया कि आपके ये जो हैं जिनका नाम रहेगा यहाँ पर ये कार्लसन है, ये आपके का, किस स्पोर्ट्स से किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है।
का क्वेश्चन आ रहा है कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपका जो टाटा का आपका चेस चैंपियनशिप थी ये कितने जीती, इसके बारे में बात करते हैं। तो नाम है मैग्नस कार्लसन। क्या नाम रहेगा, पूरा नाम यहाँ पर रहेगा इनका, यहाँ मैंने डिक्लेयर नहीं किया, मैग्नस कार्लसन ये नाम रहेगा, ये लिख लेना, ठीक है। तो भाई ये आपके बने हैं। और बात की जाए तो वर्ल्ड चैंपियनशिप में इन्होंने यहाँ पर ग्रैंड मास्टर फैबियानो कारुआना का को यहाँ पर कह सकते हैं हराया है। और अब ये 2022 की Tata steel chess tournament lead कर रहे हैं और ये इनका आठवां जीत थी, एट्थ विन थी इनकी। और अगर बात की जाए इसमें इरिगैसी अर्जुन, इन्होंने भी टाटा स्टील चैलेंजर्स का जो है यहाँ पर खिताब लाए हैं। और अगर बात की जाए टाटा मास्टर्स के लिए, टाटा स्टील मास्टर्स के लिए कौन, मैग्नस कार्लसन आपके क्वालिफाई कर गए हैं। और अगर सॉरी ये कह रहे हैं अर्जुन जी यहाँ पर टाटा स्टील चैंपियन मास्टर्स के लिए भी क्वालिफाई कर गए हैं। और एटी फिफ्थ एडिशन जो अब इसका होगा टाटा स्टील चेस का, ये अगले साल होगा 2023 में होगा। ये कुछ एडिशनल पॉइंट्स हैं। और अगर बात की जाए तो आंसर रहेगा, अगर आपसे पूछा जाए तो मैग्नस कार्लसन ये आपके कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो ये आपके नॉर्वे से बिलोंग करते हैं। कहाँ से भैया, नॉर्वे से, ये पूछा जाता है, नॉर्वे से बिलोंग करते हैं, ये बात याद रखना, ठीक है, ये बात आपके लिए इंपॉर्टेंट बनती है। क्लियर है। अब चेस से रिलेटेड भैया आपके लिए हम आज ग्रैंड मास्टर्स की न्यूज लाए हैं, ग्रैंड मास्टर्स की न्यूज लाए हैं, ये आपको बताते हुए चलना है, ठीक है। चेस से रिलेटेड बॉडी कौन सी रहती है, फाइड जिसको आप कहते हो, फाइड जिसको आप कहते हो, या आप कहते हो वर्ल्ड चेस फेडरेशन। क्या कहा जाता है इसको, वर्ल्ड चेस फेडरेशन कहा जाता है। और अगर बात की जाए वर्ल्ड इंटरनेशनल चेस फेडरेशन या वर्ल्ड चेस फेडरेशन के नाम से जाना जाता है, 1924 में थी और लॉन्च हुई थी, यहाँ पर इस्टेब्लिश हुई थी लॉसेन में। लॉसेन बोले तो स्विट्जरलैंड वाला लॉसेन होता है और ये आपका हेडक्वार्टर होता है, ये याद रखना। और आर्काडी ड्वोर्किच ये कौन होते हैं, यहाँ के अध्यक्ष होते हैं। आपसे बात की जाए कुछ फेमस हमारे यहाँ से प्लेयर्स होते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा कोनेरू हम्पी, भैया इनका क्वेश्चन आ चुका है, ये चेस से रिलेटेड है। फिर आपका आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कहाँ क्या कहा जा रहा है न्यूज के लिए, ठीक है। और ऑफ कोर्स विश्वनाथन आनंद को कौन नहीं जानता, ये भी आपके चेस से रिलेटेड है, विश्वनाथन आनंद जी। अब बात की जाए सेवेंटी सेकेंड ग्रैंड मास्टर, फटाफट से भाई ये जितने भी ग्रैंड मास्टर हैं ये पूछे जाते हैं और आपको बताना है कि भारत के सेवेंटी सेकेंड ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं जिन्होंने निकोला सेडलाक को हरा दिया था। और भाई यहाँ सर्बिया में टूर्नामेंट हुआ था जहां पे ये लाए थे और इनका नाम क्या रहेगा, नाम बताते चलना भाई, जितने भी ग्रैंड मास्टर, सेशन लाइक और शेयर करते चलो भाई, जितने भी ग्रैंड मास्टर हैं नाम सब आपके चेस से रिलेटेड है। नाम है मृतभा गुहा, मृतभा गुहा ये आपकी भैया यहाँ पर बहत्तरवीं बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर रहे, ये बात याद रखना। आगे point, seventy first grand master कौन है भैया, सेवेंटी फर्स्ट ग्रैंड मास्टर कौन रहते हैं, इनका नाम भी बताते चलो। तो बेटा इनका नाम रहेगा संकल्प गुप्ता, सेवेंटी फर्स्ट जो है, बहुत अच्छे, राहुल, लक्ष्मण, सौम्या, अनामिका, शालिनी, अर्जुन। अब बात आती है सेवेंटी फर्स्ट क्लियर है। अब आगे आ, बात आ रही है भैया sixty ninth grand master, sixty ninth grand master ये कौन रहते हैं? तो भैया इनका नाम लिख लो हर्षित राजा। क्या नाम रहेगा? हर्षित राजा। ये आपके सिक्सटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बने थे, पुणे से हैं और यहाँ सितंबर के महीने में ये बने थे, याद रखना। और फिर बात आती है लेटेस्ट में, यानी कि seventy third grand master, latest वाले भैया सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो इनका नाम भी लिख लो, तमिलनाडु से भरत सुब्रमण्यम, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं भैया भरत सुब्रमण्यम, और ये आपके सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर रहेंगे। लक्ष्मण, श्रद्धा, अनामिका, निकिता, शालिनी, बहुत अच्छे, ये बात यहाँ पर याद रखना। सभी को I hope so clear होगा, किसी को कंफ्यूजन नहीं, किसी को कंफ्यूजन नहीं। और ये जितनी भी पर्सनालिटी सबकी सब चेस से रिलेटेड है, I hope so सभी को क्लियर रहेगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट न्यूज भी आपकी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। क्या हुआ है अब यहाँ पर भाई, यहाँ पर ये न्यूज इंपॉर्टेंट क्यों अभी बताएंगे, क्योंकि उन्नति हुड्डा और किरण जॉर्ज, उन्नति हुड्डा और किरण जॉर्ज, इन दोनों ने ओडिशा ओपन का टाइटल जीता है, जिसमें से उन्नति सबसे यंगेस्ट भारतीय रही हैं जिन्होंने सुपर हंड्रेड टूर्नामेंट जीता है। भाई ये ओडिशा ओपन जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेडी रही हैं जिनका नाम है उन्नति हुड्डा, और इनके साथ किरण जॉर्ज ने भी ये टाइटल जीता है। आओ देखते हैं, तो भारतीय टीनेजर हैं उन्नति हुड्डा, जिन्होंने स्मिथ स्मिथ तोशनीवाल को हराकर यहाँ पर भारतीय या महिला एकल का टाइटल जीता है 2022 ओडिशा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में। और ये कितनी है, महज ये 14 इयर्स ओल्ड है और ये इसी के साथ साथ सबसे कम उम्र की भारतीय हो गई जिन्होंने ये टूर्नामेंट अपने नाम किया। और वहीं अगर बात की जाए तो पुरुष एकल में किरण जॉर्ज ने प्रियांशु राजावत को हराकर ये खिताब अपने नाम किया। और 2022 का उड़ीसा ओपन ये जो है ये B W F super hundred tournament रहा था, जिसको जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम कटक उड़ीसा, ये याद रखना स्टैटिक में पूछा जाएगा, जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम कहाँ रहता है, उड़ीसा के कटक में रहता है, ये बात याद रखना। I hope तो सभी के क्लियर है, किसी को कंफ्यूजन नहीं, तो यहाँ पर याद रखना। भैया बैडमिंटन से रिलेटेड कौन सी बॉडी आती है आपके लिए, बैडमिंटन से रिलेटेड फटाफट से देखते हुए चलेंगे। तो जब बात आएगी बैडमिंटन से तो याद रखना है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। क्या? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन नाम की एक बॉडी आती है जिसको आप कहते हो भैया बी डब्ल्यू एफ। कौन सा बी डब्ल्यू एफ? वही बी डब्ल्यू एफ जो आपका 1934 में बना था। हेडक्वार्टर कहाँ होता है भाई? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur headquarter होता है जो आपका बेटा मलेशिया में रहता है, मलेशिया में रहता है। पॉल एरिक होयर लार्सन, कौन? पॉल एरिक होयर लार्सन, ये कौन है आपके इसी के अध्यक्ष रहते हैं, ये बात याद रखना। I hope so सभी को क्लियर होगा, I hope so. चलो अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, Khelo India national programme development sports. भाई बजट में बोला गया है कि यहाँ पर इसका आउटले है इकतीस सौ कह सकते हैं पैंसठ करोड़ रुपए का, और खेलो इंडिया स्कीम में जो है अब अपना कह सकते हैं कि बढ़ा देगा बजट 2022 के हिसाब से यहाँ पर कितनी बढ़ोतरी होगी। और बेसिकली इसमें प्राइम मिनिस्टर अवार्ड स्कीम भी अब जोड़ दी गई है। अब कितनी बढ़ोतरी होगी बजट के हिसाब से इसमें ये बताना है, कितनी बढ़ोतरी होगी आपको ये बताते हुए चलना है, ठीक है। कितने परसेंट की बढ़ोतरी होगी ये बताते चलना है। किसकी बात की जा रही है, खेलो इंडिया स्कीम एलोकेशन में बजट में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, 48% की। कितने बेटा, 48। शालिनी का सही आंसर आया है, 48% की बढ़ोतरी हुई है। और बेसिकली बात की जाए फिफ्टींथ फाइनेंस साइकिल के हिसाब से बात कही जा रही है। और कितने, और अगर आपसे पूछा जाए स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर से जो है कह सकते हैं कौन मंत्री हैं, ये आपके कौन है स्पोर्ट्स मिनिस्टर, अनुराग सिंह ठाकुर। अब बात की जा रही है कि इंडिया का पहला यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न ऐसा स्टार्टअप भाई जो भाई ये आपका एक कह सकते हैं कि ब-, ब-, बड़ी स्टार्टअप कंपनी बन जाती है। और बेसिकली बात की जाए तो यहाँ पर 7600 करोड़ मार्केट कैपिटल कैपिटल को टच करके कौन सी है जो यहाँ पर आपकी क्या बनी है, यूनिकॉर्न बन गई है। और ये स्पोर्ट्स बॉडी है, स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न है आपके लिए भाई, जिन्होंने अभी चैंपियनशिप जीती चेन्नई सुपर किंग्स। कौन? चेन्नई सुपर किंग्स यहाँ पर आपकी स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न पहली बन गई है, नाम याद रखना। फिर बात की जाए आईसीसी, अ, कह सकते हैं men's T twenty team of the year, ठीक है, कहा जा रहा है ICC men T twenty, team of the year के रूप में किसको कैप्टन चिन्हित किया गया है ये आपको बताना है, किसको कैप्टन बनाया गया है ये बताना है आपको। तो बेटे, बेसिकली बेटा पहले तो समझो ये होता क्या है। तो ये क्या होता है, ICC T twenty international team of the year, ICC team of the year के अंतर्गत 11 बेस्ट प्लेयर लिए जाते हैं दुनिया भर से, 11 बेस्ट प्लेयर उठाए जाते हैं दुनिया भर से, और इसी टीम ऑफ द ईयर के कैप्टन कौन रहेंगे ये कहा जा रहा है। दुनिया भर से 11 मेंबर्स उठाए जाते हैं। और दुख की बात यह है कि अपने भारत से कोई भी नहीं रहा है यहाँ पर, पर जो इसके कैप्टन रहे हैं वो कौन रहे हैं, तो वो रहे हैं यहाँ पर, ऑप्शन नहीं लिखा ना मैंने, ऑप्शन नहीं लिखा, लिख लो। कैप्टन जो रहे मेरे से ऑप्शन मिस हो गया, बाबर आजम। कौन रहे बेटा कैप्टन, यहाँ पर याद रखना बाबर आजम रहे हैं, मेरे से ऑप्शन मिस हो गया था, I am really sorry. Babar Azam आपके लिए बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ये बात याद रखना, ठीक है, बाबर आजम। लेकिन महिलाओं में जब ये आईसीसी विमेंस टी ट्वेंटी हुआ है ना, ये जो ICC women's T twenty international team of the year गई है, इसमें भारत से इकलौती लेडी गई है जिनका नाम है और ये कैप्टन नहीं है, ये सिर्फ गई है यहाँ से, जिनका नाम है कौन? स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना पुरुषों में तो कोई नहीं गया, पर महिलाओं में इन्होंने स्मृति, दुनिया भर से 11 प्लेयर्स को इसमें चुना जाता है, स्मृति मंधाना रही हैं। पर इसमें अगर विमेंस में अगर कैप्टन पूछा जाए तो कौन है? इंग्लैंड की ये बनी है, इंग्लैंड की बनी है, जिनका नाम है नेट सीवर। नेट सीवर ये इंग्लैंड की हैं जो इसकी कैप्टन बनी है, इनका नाम याद रखना। क्लियर है। सविता पुनिया अभी न्यूज में थी और क्यों थी ये, ठीक है, ये आपको याद है। सविता पुनिया की बात की जाए, ये अभी आपकी न्यूज़ में थी। और अगर बात की जाए विमेन एशिया हॉकी कप, यहाँ पर बात की जाए विमेन एशिया हॉकी कप में ये लीड करने वाली हैं, ठीक है। क्यों? कि रानी रामपाल थोड़ी इंजरी के रिलेटेड चल रही हैं, जिसकी वजह से हॉकी से रिलेटेड है। और विमेन एशिया कप यही जो है होने वाला है मस्कट में। कहाँ पर? विमेन एशिया कप मस्कट में होने वाला है। और अगर आपसे पूछा जाए इसको लीड भी बे, यही बेटा लेडी करेंगी, ये बात रखना, नाम है सविता पुनिया। आगे बढ़ते हैं, कर्नाटक को भैया पहला क्रोकोडाइल पार्क मिल रहा है और ये पहला कर्ना इंडिया का दूसरा और कर्नाटक का पहला क्रोकोडाइल पार्क दंदेली में आएगा। देखते हुए चलते हैं तो पहला यहाँ पर कर्नाटक का बोला जाए, कर्नाटका का पहला आपको कहा जाए आ, कह सकते हैं, और इंडिया का दूसरा क्रोकोडाइल पार्क आ रहा है कहाँ पर? दंदेली में। कौन से मंदिर के पास? ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। दंदेलप्पा टेम्पल होता है काली रिवर के पास, उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में, जहां पर ये देखने को मिलेगा। ये स्टार मार्क करो, ठीक है। पहला क्रोकोडाइल पार्क होगा ये कर्नाटक का, जो दो एकड़ लैंड पर है, जिसके लिए बेसिकली, और ये आपका काली रिवर के पास आपको देखने को मिलेगा, पहले ही बता दिया। और बात की जाए तीन दशमलव पांच करोड़ का यहाँ पर आउटले रहा है, टूरिज्म डिपार्टमेंट के साथ मिलकर ये लाए हैं, ये बात आपको याद रखनी है। भाई कर्नाटक के सीएम कौन है? कर्नाटक के सीएम फटाफट से बताना, तो सीएम है आपके, फटाफट से कौन होंगे? कर्नाटका के सीएम होंगे आपके बसवराज बोम्मई है क्या? कौन है? जी नहीं, अब बसवराज बोम्मई नहीं है, अब जो नए वाले सीएम है इनका नाम लिख लेना, ये आपके होते हैं कौन? ये आपके होते हैं आ, ये सॉरी बसवराज बोम्मई कह रहे येदियुरप्पा नहीं है, अब हैं बसवराज बोम्मई। और अगर गवर्नर पूछा जाए तो ये भी नए हैं और इनका नाम रहेगा बेटा थावर चंद। क्या नाम रहेगा? थावर चंद गहलोत नाम रहेगा। और अगर आपसे बोला जाए इंडियन एलिफेंट पशु होता है, पक्षी इंडियन रोलर, फूल लोटस, और पेड़ कौन सा भैया? पेड़ होता है चंदन का, सैंडलवुड पेड़ होता है, स्टेट ट्री, याद रखना, कैपिटल बैंगलोर। और अगर बात की जाए एक नवंबर 1956 की स्थापना रहती है। अच्छा, भारत का पहला एवीजीसी सेंटर ये कहाँ आएगा? Animation visual effect gaming and comics centre, Bharat का पहला एवीजीसी सेंटर ये कहाँ आएगा? एवीजीसी सेंटर ये कहाँ आएगा, ये आपको बताना है भारत का पहला। तो फटाफट से देखते हुए चलेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला एवीजीसी सेंटर, ये आपका कर्नाटक में ही आ रहा है। कहाँ? कर्नाटक में ही आ रहा है, नाम से पता चला होगा। और कर्नाटक में आपका ये महादेवपुरम बैंगलोर में आ रहा है। कहाँ पर? कर्नाटक के बेंगलुरु में ये आपको देखने को मिलेगा। पॉइंट नंबर वन। आगे बढ़ते हैं और भारत का पहला Government owned wild life DNA testing analysis laboratory कहाँ होगा? Wild life DNA testing laboratory ये आपकी बेटा नागपुर में आएगी। कहाँ आएगी? नागपुर में, महाराष्ट्र के आएगी। फिर बात की जा रही है e fish market app, fish वाले, ये कौन से ने लॉन्च किया था? किसने भैया e fish market app fish वाले को लॉन्च किया था? तो बेटा ये आपके लिए नन अदर देन कौन सी सरकार लाई थी? असम सरकार लाई थी, असम। बहुत अच्छे राहुल, अ, कैफी, अ, कै-, अ, डॉल, सौम्या, शालिनी, बहुत अच्छे। आगे बात की जाए ओनाके ओबावा जयंती बोला गया 11 नवंबर को मनाई जाएगी। कहाँ पर? यहीं बेटा कर्नाटक में मनाई जाएगी ओनाके ओबावा जी की जयंती, जो यहाँ की फ्रीडम फाइटर भी रही हैं। ठीक है, लास्ट न्यूज देखते हैं। और एनपीसीआई ने यूपीआई सेफ्टी और अवेयरनेस सप्ताह लाए हैं। एनपीआई, एनपीसीआई यूपीआई सुरक्षा और जागरूकता सप्ताह की घोषणा कर दी है। कब से कब तक मनाया जाएगा? एनपीसीआई ने यूपीआई के साथ मिलकर कहा है कि हम यूपीआई सुरक्षा और अवेयरनेस इनिशिएटिव लाए हैं। इसके अंतर्गत इन्होंने कहा है कि एक से सात फरवरी, एक से सात फरवरी यूपीआई सेफ्टी और अवेयरनेस सप्ताह मनाया जाएगा और पूरा का पूरा फरवरी आपके लिए यूपीआई सेफ्टी और अवेयरनेस महीना ये रहेगा। और इस प्रोग्राम के अंतर्गत ऑफ कोर्स कस्टमर से कहा जाएगा डिजिटल पेमेंट को आगे से आगे ले जाइए, डरने की जरूरत नहीं है, डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा दीजिए। ये सारी बातें बेटा एनपीसीआई ने कही हैं। फटाफट से बता दो गुड गवर्नेंस सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा? 20 से 25 दिसंबर, क्योंकि 25 दिसंबर को वाजपेयी जी का, अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन आता है, जिसको सुशासन दिवस के नाम से मनाया जाता है। परंतु ये सप्ताह 20 से 25 दिसंबर। दिलीप अजबे, बिल्कुल भैया एनपीसीआई का दिलीप अजबे आपके हेड हैं। फिर बात की जाए दो डिजिधन अवार्ड आए थे मीटी मंत्रालय द्वारा और इसके अंतर्गत भीम यूपीआई ट्रांजैक्शंस में टॉप किया था। लास्ट चल रहा है भैया, टॉप किया था किसने? कर्नाटका बैंक ने टॉप किया था। ये बात याद रखना, कर्नाटक बैंक ने टॉप किया था। ठीक है बेटा, ओवरऑल सेशन था ये। सेशन कैसा लगा बताते चलना। इसके अलावा आपके लिए फैंटास्टिक बैचेज आए हैं, जैसे ssc का सर्वोच्चम बैच ले लो, फिर आपका एनडीए का स्टार बैच जिसमें फ्री एसएसबी बेसिक्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आपका यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल का फाउंडेशन बैच 2 भी लॉन्च हुआ है, और साथ ही साथ आपके लिए आया है यूपी पुलिस कांस्टेबल की लाइव क्लासेस। तो ये सब Safalta की तरफ से आपके लिए डिजाइन किया गया है। आई होप तो सेशन पसंद आया होगा, और यदि पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। Safalta क्लासेस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो फटाफट से, और Safalta ऐप को डाउनलोड कर लेना, जहाँ से आपको हमारी सारी पीडीएफ एंड नोट्स वगैरह प्रोवाइड कर दी जाती हैं। तो आई होप सो आपको सेशन पसंद आएगा। Thank you very very much students, have a very very nice day. Har Har Mahadev.